हेलो एवरीवन, मैं sachin bhor photoartio में आपका स्वागत करता हूँ। आज फिर एक बार एल सी फाइव हंड्रेड के साथ हम लोग एक सेशन आगे लेकर जा रहे हैं, जो कि godox का एक बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है। अब देखिए, आज मैं उस किट के साथ हूँ कि किस तरीके से ये L C five hundred R किस तरीके से हमें मिलता है। उसका ये जो बैग है, जो पैक है, बहुत बढ़िया है, क्योंकि हम इसे वेडिंग्स में या किसी इवेंट में लेकर जाते हैं या किसी शूट में लेकर जाते हैं तो उसे एक प्रॉपर किट के साथ हम लोग जा सकते हैं। और जिस किट में इस तरीके से लाइट और सब कुछ आता है, मैं इसमें तो आगे जाऊंगा, लेकिन सबसे इम्पोर्टेंट मुझे बताना है इसके बारे में, वो है ये बुक। देखिए, किसी भी प्रोडक्ट के साथ एक बुक दिया जाता है, उसे शायद हम लोग मैनुअल कहते हैं। और मुझे इतना लगता है कि शायद सभी फोटोग्राफर्स, सभी लोग पैकेज ओपन करने के बाद तुरंत इस बुक को साइड में फेंक देते हैं। देखिए दोस्तों, मैं बहुत जिम्मेदारी से कहना चाहता हूँ कि ये बुक बहुत इंपॉर्टेंट होता है। पूरे वर्ल्ड में इस प्रोडक्ट की सबसे बेहतर जानकारी सिर्फ और सिर्फ इसी बुक में आपको मिलेगी। तो जितना मैं खुद जो करता हूँ वही आपको बताने वाला हूँ कि ये बुक हमेशा साथ में रखिए, आपका जो भी किट है उस किट में रखिए। अगर कल जाके कुछ भी आपको प्रॉब्लम आ जाए, इस प्रोडक्ट के बारे में कुछ टेक्निकल जानकारी चाहिए या फिर कुछ मोड्स के बारे में जानना है, तो आप तुरंत इस बुक में जाकर उसको जान सकते हैं। और मुझे लगता है किसी भी प्रोडक्ट का हम ये वीडियो बनाते समय ये जानकारी देना बहुत ज़रूरी है कि अगर आपको इसका जानकारी नहीं है तो यहाँ से ले लेकर जाइए, जानकारी लीजिए और फिर आप उसको यूज़ भी करके देखिए। आज हम लोग फिर एक बार हमारे जो मॉडल है मिस्टर रूपेश, तो रूपेश जी के साथ हम लोग आज डेमो करने वाले हैं। और मुझे मोड में से आज एक ही इम्पोर्टेंट टूल बताना है, शायद उसमें कई सारे इफेक्ट्स है, वो है एफेक्ट्स, स्पेशल इफेक्ट्स वाला ये जो मोड है, इसको हम लोग जानने वाले हैं। और I think उसमें कई सारे डिफरेंट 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 इफेक्ट्स है, आज उसे भी हम लोग डेमो करेंगे, क्योंकि हम L C five hundred R use कर रहे हैं, जो godox ने बहुत सोच समझ कर प्रोडक्ट बनाया है, जिसका मल्टी यूज होता है। सिर्फ हम लोग एक सिंगल लाइट करके इसका यूज़ नहीं करते, तो हम लोग बहुत अलग अलग इफेक्ट्स के लिए, स्पेशल इफेक्ट्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, और आज हमें वही देखना है। लेकिन क्या आपने लास्ट एपिसोड देखा है जहाँ पर मैंने क्वेश्चन किया था कि ये लाइट आप किस पर्पज़ में यूज़ करते हैं, फोटोग्राफी, सिनेमाटोग्राफी, वीडियोग्राफी, या फिर आप आपके जो व्लॉग्स बना रहे हैं, या फिर आप एक हॉबी सिनेमाटोग्राफर है, वीडियोग्राफर है, यूट्यूबर है, आप बताइए ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए।
प्रीवियस जो एक कमेंट था उसमें था, बोला था उन्होंने कि हम फोटोग्राफी के लिए यूज़ कर रहे हैं। तो देखिए ये एक ऐसा लाइट है कि जिसे हम लोग जैस, जैसे चाहिए वैसे यूज़ कर सकते हैं। और अगर हमें क्रिएटिव यूज़ करना है तो उसके लिए बहुत डिफरेंट डिफरेंट सेशंस मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। किसी ने कहा है कि सर लाइट पेंटिंग भी कीजिए, तो डेफिनेटली इसके साथ हम लोग बाद में नेक्स्ट एपिसोड में कुछ ऐसे एपिसोड लाएंगे जिसमें लाइट पेंटिंग भी करेंगे। और अगर आपने अभी तक photoartio ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो तुरंत प्ले स्टोर में जाइए, जो एंड्रॉयड यूज़र है वो photoartio सर्च कीजिए और ऐप डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि वहाँ पे बहुत बढ़िया कोर्सेस आने वाले हैं। उसी के साथ अगर आप आईओएस यूज़र है तो आप my institute नाम का ऐप डाउनलोड कर लीजिए और नीचे दिया गया हुआ O R G kid code वहाँ पर ऐड कर दीजिए, जैसे आपको वहाँ पर आप photoartio में पहुँच जाओगे। चलो आगे बढ़ते हैं। और रुपेश जी तो है ही, प्रोडक्ट भी आज हमारे साथ है। प्रोडक्ट को अगर मैं यहाँ पर आपको दिखाऊँ तो इस तरीके से हम लोगों ने ऑलरेडी लास्ट टाइम देखा था। और यहाँ पर अगर देखें तो ये अंदर का जो एक लाइट का एरिया है वही इस साइड से भी लाइट है। तो ये देखना है हमें कि ये दोनों साइड से जो दिया गया हुआ लाइट का यूज़ कैसे होता है। और ये साइड में जो मैंने कल कहा था कि बार्न डोर ये जो है इसे रिफ्लेक्टर भी कहते हैं, ये भी हम इसका जो पोजीशन है उसका जो एंगल है चेंज कर सकते हैं, ये निकाल कर हम लोग इस साइड से भी लगा सकते हैं, ये भी हम लोग देखेंगे, राइट। क्योंकि कई बार ये होता है कि ये किस तरीके से यूज़ करना है, और जैसे मैं इसे कटर भी कहता हूँ, रिफ्लेक्टर भी कहता हूँ और बार्न डोर भी कहता हूँ, तो ये इसका भी मल्टी यूज़ होता है, देखेंगे। और आज हम लोग स्पेशल इफेक्ट्स देखेंगे। तो चलिए आगे चलते हैं। ये लाइट तो हम ऑन करेंगे ही, उसको तो देखेंगे ही, लेकिन इस मैनुअल के बारे में अगर मैं आपको कुछ जानकारी दूँ तो ये मैनुअल में हमें इस प्रोडक्ट का एक स्टेप बाय स्टेप सब जानकारी मिलेगा। जैसे कि वन टू थ्री नंबर के साथ ये हर एक जो फंक्शन है, ये ग्रिप से लेके हैंडल से लेके रिफ्लेक्टर, लाइट या फिर यहाँ पे जो फंक्शंस है, ये कमांड डायल जो है, ये सब कुछ इसमें वन बाय वन बताया गया है, इसकी जानकारी दी गई है। मैं एक बार आपको उसका जानकारी फिर एक बार देना चाहता हूँ, शायद कुछ प्रोफेशनल वर्ड्स भी हमें पता चले। और ये वीडियो एंड तक जरूर देखिए क्योंकि हम डेमो करने वाले हैं और शायद डेमो से आपको कुछ क्रिएटिव आइडियाज़ आ जाए। तो चलिए देखते हैं हम लोग ये वन बाय वन इसमें क्या क्या बताया गया है और किस तरीके से उसको हम लोग समझेंगे, जानेंगे और वही प्रोफेशनल वर्ड्स हम लोग शूट में भी यूज़ करेंगे। आइए। ओके, सो ये है Godox R G B L E D light stick L C five hundred R. और आगे अगर हम लोग देखें यहाँ पर तो जिसमें हमें कुछ जानकारी दी गई है जो इंग्लिश में है। यहाँ पर कंपनी कहती है कि thank you for purchasing this Godox product. This R G B L E D light stick L C five hundred R is a continuous light with high light brightness. ये अगर जानकारी हम लोग सही तरीके से देखें तो हमें बहुत इंपॉर्टेंट इसके फीचर्स भी पता चलते हैं। अगर जो इम्पोर्टेंट अपने लिए आज का टॉपिक है वो देखें तो पार्ट्स और उसमें बॉडी जो बताया गया है, तो बॉडी के भी यहाँ पर ये पंद्रह इंपॉर्टेंट यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं, जिसमें L E D beads, handle, D C power jack, bracket mounting hole जो चार नंबर पे। अब यहाँ पे कैसे हम लोग ढूंढ सकते हैं कि भाई चार नंबर कहाँ पर है, जहाँ पर हमें उसके बारे में जानकारी दी गई है। तो चार नंबर देखिए यहाँ पर दिया गया है, जो कि लाइट के हैंडल के जो बॉटम में आएगा वो आएगा चार नंबर ब्रैकेट माउंटिंग होल, जहाँ से हम लोग ट्राइपॉड पर या फिर स्टैंड पर ये लाइट हम लोग माउंट कर सकते हैं। उसी तरीके से रीसेट बटन है। अब रीसेट बटन का नंबर दिया गया है पाँच, तो पाँच नंबर देखिए यहाँ पर ढूंढना है हमें, यहाँ पर रीसेट बटन का ऑप्शन है जो लाइट में भी हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद में जिसे हम बार डोर कहते हैं उसे रिफ्लेक्टर कहते हैं, सिक्स नंबर, तो यहाँ पर छः नंबर। तो ऐसे ये जो ग्राफ दिया गया है उससे हम लोग जान सकते हैं कौन सा मोड क्या काम करता है, उसे क्या क्या कहते हैं। Control panel, power switch, channel या group button, mode button, F N जो मल्टी फंक्शनल सिलेक्ट डायल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है जानना कि जो इलेवन नंबर है, देखिए यहाँ पर इलेवन नंबर है, या फिर डिम बटन है, कलर गैमट है, कलर गैमट जो मैंने कल बताया था, कलर जिसमें डिफरेंट डिफरेंट दिख रहे हैं, और mic hole, L C D panel. अब L C D panel fifteen number है, जहाँ पर एल सी डी पैनल अगर हम लोग देखें तो उसमें केल्विन भी दिखा रहा है, इंटेंसिटी भी दिखा रहा है, ह्यू सैचुरेशन भी दिखा रहा है, और हमारा ये जो स्पेशल इफेक्ट्स का जो मॉडल्स है वो भी, वो मोड्स भी यहाँ पर दिख रहा है, जो सिचुएशनल स्पेशल इफेक्ट्स मोड्स करके आता है एफेक्ट्स, स्पेशल इफेक्ट्स। और पूरा किट हम लोग देख सकते हैं कि जिसमें पोर्टेबल बैग, बॉडी, रिफ्लेक्टर और चार्जर, इतना ही किट है जो कहीं पर भी अगर हम लोगों को ये लेके जाना है तो ये काम में आएगा। आगे कुछ कुछ ऑप्शंस यहाँ पर दिए गए, वो अगर हम लोग प्रॉपर तरीके से देखें तो इसमें अटैचिंग रिफ्लेक्टर कैसे करना है, बैटरी का क्या मैनेजमेंट होना चाहिए, पूरा ऑपरेशन यहाँ पर सेटिंग के साथ दिया गया है, वो हम लोग देख सकते हैं। देखिए आप प्रोडक्ट तो खरीदे, लेकिन अगर उसका प्रॉपर जानकारी ले तो प्रोडक्ट यूज़ करते समय हम लोग बहुत स्मार्टली यूज़ कर सकते हैं और क्रिएटिव यूज़ भी होगा। आज हमें ये जो है F X situational special effects mode जो थर्टी नाइन काइंड्स में है वो देखना है। और यहाँ पर अगर हम लोग देखें तो ये थर्टीन मेन इफेक्ट्स है और बाद में एस ओ एस है, लेकिन थर्टीन के तीन तीन टाइप में यूज़ होते हैं, तो ये थर्टी नाइन काइंड्स में चेंज होता है। जिसमें आता है देखिए जो सिंबल भी दिए गए, कलरफुल लाइट रिसाइकल, फ्लैश, और यहाँ पर देखिए laser colourful lights, lighting, Broken bulb, T V, candle, fire, firework, police car, fire truck, ambulance, music. अगर इतने इफेक्ट्स हमें दिए गए तो हम अलग अलग सिचुएशंस यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं, अलग अलग स्पेशल इफेक्ट्स हम लोग क्रिएट क्रिएट कर सकते हैं। मुझे लगता है आज इसी के बारे में हम लोग डेमो करेंगे, तो आइए चलो डेमो करते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोगों ने बुक में तो सब कुछ देख लिया और बहुत कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी मिली, जैसे कि एफेक्ट्स, ये जो स्पेशल इफेक्ट्स जो है, सिचुएशनल इफेक्ट्स जो मोड्स है, ये अगर हम लोग सही तरीके से यूज करें बहुत कुछ मज़ा कर सकते हैं। अगर हम प्री वेडिंग में इसको कुछ क्रिएटिव टाइप में यूज़ करना है या फिर डिफरेंट डिफरेंट सिनेमैटिक में, फोटोग्राफी में भी यूज़ कर सकते हैं। ये जो मोड्स है मुझे लगता है कि ये मैक्सिमम वीडियो के अकॉर्डिंग, सिनेमैटिक के अकॉर्डिंग ही यूज़ हो गए, क्योंकि उसमें कई सारे जो स्पेशल इफेक्ट्स हैं वो दिखेंगे तो वीडियो में ज़्यादा अच्छे दिखेंगे। देखते हैं हम लोग लाइट के साथ। अब विथ प्रोडक्ट अगर हम लोग देखें तो और मज़ा आएगा। मुझे क्या करना है बेसिकली, अगर मैं इसे ऑन करूँ लाइट को तो मैं ये ऑन कर दिया और ये जो इफेक्ट्स है ये मेरे ये जो इस साइड में दिख रहा है, राइट। मुझे क्या करना होगा, इसका जो रिफ्लेक्टर है वो पहले मुझे चेंज करना होगा। तो ये बहुत बढ़िया ऑप्शन दिया है कि इसको लाइट को मैं ऑफ कर देता हूँ। अगर मैं इसे प्रॉपर प्रेस करके अगर इसको निकालूँ तो देखिए ये प्रॉपर यहाँ पर निक, निकल रहा है और मैं लाइट को घुमा रहा हूँ और फिर से मैं उसे अटैच कर दूंगा। मुझे लगता है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये टूल है। देखिए मुझे मेरा फिर रिफ्लेक्टर का पोजीशन सेट कर दिया और जो भी इफेक्ट आते हैं अब वो इफेक्ट इस साइड से आ गए, राइट। अब उसके अकॉर्डिंग ये जो हम लोग जिसे रिफ्लेक्टर कहते हैं वो रिफ्लेक्टर यहाँ पर आकर सेट हो गए और मैं ऐसे यूज़ डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कर सकता हूँ। तो मुझे लगता है कि ये जब भी प्रोडक्ट बनाया गया बहुत सोच समझ के और बहुत मल्टी यूज़ के लिए बनाया गया है। मेरा जो आर जी बी जो लाइट था या जो बाकी जो एक पैनल था वो पीछे के साइड में आ गया और जो मेरा स्पेशल इफेक्ट्स वाला जो पैनल है वो अंदर के साइड में है, ये जो रिफ्लेक्टर के अंदर है। और अब हम लोग देखेंगे कि यहाँ पर ये जो फंक्शंस है, ये जो मोड है, उसमें मैं जाने वाला हूँ मोड में। तो मैं पहले ऑन करता हूँ लाइट को और देखते लाइट को ऑन करते ही कुछ एक इफेक्ट ऑन हुआ है। मैं मोड में जाके उसे चेक कर रहा हूँ कि क्या क्या मोड हमें यूज़ करने हैं। और फंक्शन में अगर मैं जाऊँ, यहाँ पे सैचुरेशन भी है और ह्यू भी है, हमें देखना है कि क्या एग्जैक्ट यूज़ करना है। और यहाँ पर एफ एक्स ऑप्शन अब आ गया है, एफ एक्स ऑप्शन आ गया है। देखते हैं किस तरीके से एफ एक्स को यूज करेंगे। बहुत बढ़िया, परफेक्ट। सो ये कई सारे ऑप्शंस है इसमें, ये सब ऑप्शंस अगर हम लोग चेक करें तो हमें पता चलता है। देखिए अब मैं क्या करूँगा, थोड़ा सा ये डिम लाइट लग रहा है मुझे, तो मैं इसका इंटेंसिटी बढ़ा रहा हूँ, राइट। और मैं और एक काम करूँगा कि ये मैं मेरा जो मेन लाइट है इससे पहले मैं ऑफ कर देता हूँ, ताकि ये जो इफेक्ट्स है हमें बहुत बढ़िया दिखेंगे। तो लाइट्स ऑफ कर दीजिए, ओके। कुछ तो इफेक्ट यहाँ पर दिख रहा है मुझे, और आ, मैं एक्चुअली सभी इफेक्ट्स में जाने वाला हूँ। फर्स्ट इफेक्ट जो है मेरा यहाँ पर, ये जो इफेक्ट है, देखिए मुझे अब पता ही नहीं है सपोज इस लाइट के बारे में, मेरे पास क्या है, बुक है, और मैं बहुत एक बढ़िया ट्रिक क्या यूज़ कर रहा हूँ कि भाई मुझे पता नहीं है इस लाइट को क्या कहते हैं, इस इफेक्ट को क्या कहते हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि कलरफुल लाइट्स रिसाइकल, तो ये कलरफुल लाइट्स रिसाइकल देखिए अलग अलग कलर से चेंज होते होते जो अपना कलर गैमट है, जो मैं कलर व्हील कहूँगा, वो पूरा घूमते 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 फिर उसी लाइट पर आता है और रिसाइकल होते रहता है। तो ये फर्स्ट इफेक्ट है एफएक्स में, जहाँ पर हम लोग जिसे कहेंगे कि सिचुएशनल जो मोड्स है, स्पेशल इफेक्ट्स है, इसे यूज कर रहे हैं हम लोग। आगे का जो मोड है इसमें ये जो फ्लैश मोड है, जिससे प्रेस कॉन्फ्रेंस या पापाराजी भी कहते हैं कि जो एक फोटोग्राफर जब फोटो खींचते हैं तो उसमें जो रिजल्ट मिलता है हमें, देखिए कैसे होते रहता है वो इस टाइप में। देखिए मैंने मोड सिर्फ एडजस्ट कर दिया है और ये अपने आप अब ये काम कर रहा है। ऐसा लग रहा है कि एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में या पापाराजी जैसे उसके किसी के पीछे भाग के जो फोटो निकालते हैं उसके जैसा ये रिजल्ट दिख रहा है, या फिर एक फोटोशूट चल रहा है। कितना बढ़िया यूज़ हो सकता है अगर हम लोग इसके साथ कुछ स्टोरी टेलिंग मूवी बनाए, कुछ स्टोरी टेलिंग फिल्म बनाए, वीडियो बनाए, तो बहुत इंपॉर्टेंट ये हमें काम में आएगा ये लाइट। उसके आगे देखेंगे थर्ड जो आ, आ, उसका नंबर में आता है लेज़र कलरफुल लाइट्स। देखिए मैं थर्ड नंबर पे जा रहा हूँ, ये थर्ड नंबर है लेज़र कलरफुल लाइट्स। अब मुझे लगता है कि आप प्रॉपर देख पा रहे हैं और मैं सिर्फ एक एक पॉइंट ही चेंज कर रहा हूँ। आगे अगर मैं फोर्थ नंबर पे जाऊँ तो यहाँ पर है लाइटनिंग, तो फोर्थ नंबर आएगा लाइटनिंग। देखते क्या चेंज होता है। वाह, लाइटनिंग जैसे आ, बारिश के दिनों में ज़्यादातर लाइटनिंग होता है, राइट। हमें आसमान में हम लोग देखते हैं कि भाई बहुत एक इस तरीके से लाइटनिंग होता है, तो ये इफेक्ट भी दिया है। जैसे अगर मैं किसी वेयर हाउस को अगर देखूँ तो कभी कभी बहुत डरावना वेयर हाउस दिखाया जाता है या कोई खंडर दिखाया जाता है और वहाँ पे ऐसा लाइट होते रहता है, तो ये इफेक्ट, स्पेशल इफेक्ट हमें मिल रहा है इस लाइट से। उसके बाद में आता है फिफ्थ नंबर पे ब्रोकन बल्ब। I think ये भी बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा। एक देखिए एक बल्ब का जो लाइट होता है, बल्ब का जो इफेक्ट है ये यहाँ पर मिल रहा है, और जो आ, ब्रोक हो रहा है, जो टूट रहा है, और उस तरीके से बीच में एक रिजल्ट आता है उसका। अगर थोड़ी देर शुरू रखे तो ऑटोमेटिकली वो टूटने वाला जो इफेक्ट है, देखिए बंद हो गया वो, राइट। वो बंद होने वाला रिजल्ट यहाँ पे मिल रहा है। उसके बाद में आता है सिक्स नंबर पे टीवी, मैं खुद यहाँ पर जो उसके वर्ड्स है वो बता बता रहा हूँ ताकि आप मैनुअल का यूज़ करने लगे, और मैं ज़्यादा आपके सामने मैनुअल का यूज़ करके दिखा रहा हूँ ये सब। देखिए ये जो है मेरा छः नंबर पे जाता हूँ मैं, ये टीवी का एक इफेक्ट है बेसिकली, राइट। एक टीवी का इफेक्ट आप देख पा रहे हैं। देखिए टीवी में जैसे कुछ अगर वीडियो चल रहा है तो बीच में वो कम ज़्यादा कम ज़्यादा लाइट होता रहता है, तो सेम यहाँ पर इफेक्ट दे रहा है। आगे अगर मैं जाऊँ तो आगे और एक इफेक्ट है, वो शायद है कैंडल इफेक्ट। जैसे कैंडल जल रही है और कैंडल का इफेक्ट हमें मिल रहा है। अगर आप प्री वेडिंग में एक कैंडल लाइट डिनर वाला अगर कुछ शॉट कर रहे हैं और आप सिर्फ कैंडल जला रहे हैं वहाँ पर, लेकिन प्रॉपर लाइट अगर नहीं मिलता है तो इससे आप लाइट थोड़ा सा क्रिएट कर सकते हैं। थोड़ा सा हल्का सा जो वार्म टोन आता है वो वार्म टोन उसको एक रियलिस्टिक, एक ड्रामेटिक बहुत बढ़िया टोन दे सकता है। उसके आगे अगर हम लोग आ जाए तो कुछ फायर के जैसा है, देखिए उसका टाइटल वही रहेगा फायर। देखिए फायर का आपको इफेक्ट नज़र आ रहा है, आप बताइए, आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट कर सकते हैं कि ये इफेक्ट्स। और मुझे ये भी पूछना है आपको कि क्या ये इफेक्ट्स को आप यूज़ कर रहे हैं, क्या आज तक इस इस इफेक्ट्स को आपने यूज़ किया है? अगर नहीं किया है तो आप ज़रूर ये वीडियो देखने के बाद, पूरा वीडियो देखने के बाद इसे यूज़ कीजिए, बहुत मज़ा आएगा, बहुत इंटरेस्टिंग है ये। उसके बाद में नाइन नंबर है फायर वर्क। देखिए मैं एक ही बार चेक चेंज कर रहा हूँ, नाइन नंबर पे जा रहा हूँ और देखते हैं कि इसमें फायर वर्क हो रहा है क्या, और I think so fire work हो रहा है, राइट। फायर वर्क इसी तरीके से होता है जब हम लोग फायर वर्क करते हैं। उसके बाद में नीचे आते हैं और ये इफेक्ट आप खुद बताइए कि क्या इफेक्ट लग रहा है ये, राइट। ये इफेक्ट बहुत इंटरेस्टिंग है क्योंकि ये पुलिस की कार है और पुलिस की कार आप दिखा रहे हैं और इसी तरीके से लाइट वो जलती रहती है, उसका सायरन भी होता है, लेकिन यहाँ पर आप पुलिस के कार का ये इफेक्ट देख सकते हैं। उसके नीचे ही आगे आएगा ये फायर ट्रक वाला एक, देखिए ये इस तरीके से अगर हम लोग फायर ट्रक को अगर देखें तो इस तरीके से light on off on off on off होते वो ट्रक चलती रहती है। और उसके आगे अगर हम लोग नंबर ट्वेल्व पे जाए तो ये एक इफेक्ट आप खुद जानोगे, मैं जैसे चेंज करूँ I think आपको पता चल गया है, ये इफेक्ट है एम्बुलेंस का, राइट। एम्बुलेंस का सेम इफेक्ट यहाँ पर हम लोग क्रिएट कर रहे हैं। और उसके आगे अगर हम लोग जाए थर्टीन नंबर पे तो आएगा music. Thirteen number thirteen number yes music. देखिए म्यूजिक की एक खास बात है कि मैं रुक जाता हूँ बात करते करते, मुझे बताइए क्या होता है। देखिए जब तक मैं बात नहीं कर रहा था कोई यहाँ पर लाइट वो प्ले नहीं हो रहा है, और जैसे जैसे मैं बात करूँ, जिस स्पीड में मैं बात करूँ उस स्पीड में ये लाइट अपने आप जलता है। आप मुझे बताइए ये कितना इंटरेस्टिंग है कि कोई अगर सॉन्ग के अकॉर्डिंग, उस ट्रैक के अकॉर्डिंग अगर आपको लाइट करना है और वो म्यूजिक अगर आपने ऑन कर दिया तो ये लाइटिंग होता रहेगा। और मैं रुक जाऊँ, बात ना करूँ तो आप देखिए क्या होता है। मैं कोई भी यहाँ पर बटन को चेंज नहीं कर रहा हूँ, बहुत मज़ा आ रहा है। और ये थर्टीन डिफरेंट डिफरेंट इफेक्ट्स है जिसमें हम लोग इसमें इंटेंसिटी भी कम कर सकते हैं, उसको डिम भी कर सकते हैं। अगर मुझे लाइट कम करना है, देखो मैं बहुत कम किया हूँ लाइट, और मैं बात करूँ तो थोड़ा थोड़ा लाइट आएगा, राइट। और अगर मैं उसे बढ़ाऊँ तो ये कंप्लीट हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो ये है आज के हमारे एफएक्स मोड, स्पेशल इफेक्ट्स और जो सिचुएशनल मोड है, अलग अलग सिचुएशन क्रिएट करने के लिए इन मोड्स का यूज़ होता है। मुझे ज़रूर आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि क्या ये वीडियो आपके काम का है, क्या ये मोड्स आपके काम के हैं, क्या आप इन मोड्स को यूज़ कर रहे हैं, और आपको और कौन से कौन से वीडियोस चाहिए, कौन से कौन से टॉपिक पर वीडियोस चाहिए, ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। और ये वीडियो आपको कैसे लगा वो ज़रूर मुझे बताइए, कमेंट कीजिए, क्योंकि आप अगर कमेंट करोगे तो वही हमारी एनर्जी होती है और उसी से हमें आइडियाज़ मिलते हैं कि आगे क्या क्या लाना है। और photoartio ऐप को ज़रूर आपके पास मोबाइल में ले लीजिए, डाउनलोड कर लीजिए, क्योंकि ऐप के द्वारा हम लोग बहुत खूबसूरत कोर्सेस जल्द ही लॉन्च कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल भी सब्सक्राइब कीजिए, आपके दोस्तों को भी बताइए, और इस वीडियो को मैक्सिमम फोटोग्राफर्स, वीडियोग्राफर्स, यूट्यूबर्स के पास पहुंचाइए, शेयर कीजिए, क्योंकि शेयर करने से ही तो बढ़ता है। और देखिए स्पेशल इफेक्ट, मुझे तो ये लास्ट वाला ऑप्शन बहुत अच्छा पसंद आया और बहुत मज़ा दे रहा था। इवन एक और एक ये जो लाइटनिंग वाला है ये भी काफ़ी मुझे मज़ा दिया। आप इसके वीडियोस बनाइए, बताइए मुझे क्या क्या आपको मज़ा आता है। तब तक हम नेक्स्ट वीडियो में और इंटरेस्टिंग कुछ तो करेंगे, लेकिन कुछ बात करनी है, थोड़ा सा रुकिए, ये मैं पहले इफेक्ट बंद करता हूँ। तो देखिए दोस्तों, हम लोगों ने ये थर्टीन जो अलग अलग स्पेशल इफेक्ट्स देखे हैं। मैंने कहा था आपको ये थर्टी नाइन है तो मैंने थर्टीन दिखाए, लेकिन इसको हम लोग और तीन गुना बढ़ा सकते हैं। वो बढ़ाना क्या है इसमें, बेसिकली ये जो एफ एन बटन है, एफ एन को क्या करना है, हमें प्रेस करना है एक बार, तो इसका जो स्पीड है बेसिकली देखो स्पीड चेंज हो रहा है, और मैं फिर से एक बार करूँ वहाँ पे नंबर भी चेंज हो रहा है, तो ये तीन गुना स्पीड ले रहा है। देखिए फर्स्ट ये नॉर्मल स्पीड है, यहाँ पे देखो तो आप दुगना स्पीड हो गया, और फिर मैं अगर थर्ड पॉइंट करूँ तो ये तीन गुना स्पीड बढ़ गया। तो ये स्पीड बढ़ाकर कम ज़्यादा करके बहुत कंट्रोल दिए, बहुत स्टॉप्स दिए गए हमें। तो मुझे लगता है काफ़ी इंटरेस्टिंग है, ज़रूर आप यूज़ कीजिए और मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो चलिए आज तो हम लोगों ने स्पेशल इफेक्ट्स जान लिए। अब बताइए वहाँ पर स्पेशल इफेक्ट्स तो दिए थे, लेकिन जब तक मैं इसमें उसके टाइटल प्रॉपर ना पढ़ूँ तो मैं भी थोड़ा कंफ्यूज था। I think ऐसे कंफ्यूजन हर एक को होते रहते हैं और मुझे लगता है कि हम कंफ्यूजन दूर करते रहेंगे, डिफरेंट डिफरेंट प्रोडक्ट्स आपके सामने लाते रहेंगे। नेक्स्ट प्रोडक्ट भी बहुत बढ़िया आने वाला है आपके लिए, शायद आप उसके लिए कुछ स्ट्रगल करते हैं तो नेक्स्ट वीडियो भी ज़रूर देखिए। और L C five hundred R के तो और भी वीडियोज़ लाने हैं हमें, और भी हम लोग इस पर काम करेंगे। सिर्फ L C five hundred R नहीं, godox के बाकी भी जो प्रोडक्ट है, कंटिन्यूस लाइट्स में या फ्लैश लाइट्स में, उसे भी मैं डेमो करने वाला हूँ। तब तक आप जुड़े रहिए और बने रहिए photoartio के साथ। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you.